और एक्टिंग तो आप माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कर लेती हैं कि अम्मी की तरफ के रिश्तेदार, आपके अपने रिश्तेदार और ससुराल की तरफ के रिश्तेदार कोई रिश्तेदार नहीं। कौन से रिश्तेदार हैं जो अब आ गए हैं या कौन से रिश्तेदार आपने छोड़ दिए हैं इनके यहाँ आने के? मतलब इतने बेकार से क्वेश्चन आप लोग ही। अगर उस लड़की को पसंद ही नहीं थी तो किसने डिज़ाइन की ये ड्रेस, उसके बावजूद भी दूसरों के कपड़े पहनने की नौबत आ जाती है। मतलब तुम Hi friends, welcome back to my channel. तो आज जो, जो है हम सबा मैडम का जो हमारा व्लॉग आ गया है क्यू एन ए एक्सपेंसिव वाला जो उनका व्लॉग है उसका रिव्यू शुरू करते हैं। तो आइए उनका रिव्यू शुरू करते हैं। अब भाई इनका व्लॉग हो और उसमें खाना पीना ना दिखाएं तो उससे तो उनका व्लॉग की बस ये समझ लो कि वो व्लॉग ही नहीं है जिसमें वो खाना पीना शॉपिंग वो ना दिखाएं। शुरुआत करते हैं वो अपने ब्रेकफास्ट से। तो पहले ब्रेकफास्ट दिखाते हैं कि वो जो है उनको सुबह सुबह थोड़ा सा मीठा खाने की क्रेविंग होती है तो वो बेटी खाला उनको गुड़ दे देती हैं और वो ले लेती हैं गुड़। लेकिन उससे भी पहले जो शुरुआत होती है तो वो जाती हैं अपने लिए कुछ सुनार से कुछ लेने के लिए। तो वही हमने कहा कि शॉपिंग और खाना ये ना हो तो व्लॉग पूरा नहीं होता है। और उसके बाद अगले सीन में दिखाते हैं कि बच्चे ट्यूशन पढ़ने के लिए जा रहे हैं। वो पढ़ते हैं हमारी जो मैडम हैं उनके ऊपर वाले फ्लोर पर, वहाँ पर ट्यूशन शायद अभी हो सकता है क्योंकि पहले इंट्रोड्यूस नहीं हुआ था, इस तरह से कभी नहीं दिखाया था, लेकिन अभी शायद वो पढ़ने लगे होंगे। तो वो ट्यूशन पढ़ाने के लिए कोई आते हैं उनके वहाँ पर। तो कहती है पढ़ गई डांट, भाई डांट तो अपने आप ही पड़ेगी जब तुम उनको पढ़ने नहीं देते हो, दो दो तीन तीन बजे तक जगाते हो। जैसे कि आपने सुना भी होगा कि तीन बजे जाकर जहाँ वो फनी भाई उनको डांटते हुए नजर आ रहे थे कि कितने बजे उठे, तीन बजे सोते हो और फिर पाँच बजे उठ जाते हो, छः बजे उठ जाते हो, तो उसमें नींद पूरी कहाँ से होगी? नींद पूरी नहीं होगी तो डेफिनेटली वो फिर सेहत पर असर डालेगा। लेकिन इन लोगों को कहाँ समझ में आएगा, ये तो अपना बारह बजे तक एक बजे तक सोकर उठ लेते हैं, फिर वो चाहे मायका हो ससुराल हो। और उसके बाद कहती हैं आज होंगे बहुत सारे सवालात सबसे, और अम्मी तैयार हो ना सारे सवालात के जवाब देने के लिए। वो कहती हैं हाँ ठीक है। और उसके बाद कट्टू दिखाते हैं कि एक कपड़े पहने हैं उन्होंने, कपड़ों की अदला बदली बहुत करते हैं। मैं ये कह रही चाह रही हूँ, ये पूछना चाह रही हूँ उनसे, इतने कपड़े ख़रीदते हैं, इतने कपड़े बनाते हैं, ब्रांड के, नॉन ब्रांड के, कोलैबोरेशन के भी आते हैं, पीआर के आते हैं इनको, और ख़ुद भी इतने ख़रीदती हैं, उसके बावजूद भी दूसरों के कपड़े पहनने की नौबत आ जाती है। मतलब तुम्हारे पास इतने भी शॉर्टेज पड़ गई है कपड़ों की। मतलब हमारे फनी भाई और कुछ नहीं मिली तो लेडीज़ टी शर्ट पहन के बैठ गए, वो चिल्ला के कहती है मेरी टी शर्ट पहन ली। <laughs> तो ऐसे ही उन्होंने रिज़ा के कपड़े पहन लिए। तो ये क्या आदान प्रदान हो रहा है? और उसमें भी मुझे वो समझ में नहीं आया, आप मुझे अगर इस बात का जवाब दें तो वो जो ड्रेस थी, नॉर्मली तो इसकी ड्रेस रेडीमेड तो लेते नहीं है, बनवाई जाती है, कस्टमाइज़ करवाई जाती है। अगर उस लड़की को पसंद ही नहीं थी तो किसने डिज़ाइन की ये ड्रेस, किसने बनाई, अपना दिमाग चलाया ही क्यों अगर उसको पसंद ही नहीं थी तो? वो ऐसी पड़ी थी, ईद के लिए बनवाई थी, वो उसने पहनी नहीं, तो इन्होंने वो अपने आप से मटक ली। डिस्क्रिप्शन भी दे रही है कि मुझे ये नहीं चाहिए था, मुझे ये नहीं चाहिए था, मुझे सिर्फ शोल्डर पे चाहिए था, मुझे पेट पे नहीं चाहिए था। अगर उसकी पसंद का ही नहीं था तो उसको तो फिर ये किसने डिज़ाइन की और बनवाई ही क्यों? वेस्टेज ऑफ मनी है ना।
क्योंकि भैया बहुत सारा पैसा है, अनलिमिटेड पैसा है, अनलिमिटेड पैसा होने की वजह से अनलिमिटेड अकल नहीं आ जाती है। और फिर वो कपड़े पहनने के बाद आ जाता है प्रमोशन, और भाई व्लॉग हो और प्रमोशन ना हो तो फिर कमाई कहाँ से होगी। प्रमोशन आ जाता है, प्रमोशन में वो लिपस्टिक का प्रमोशन करती हैं, शेड दिखाती हैं, सब कुछ दिखाती हैं, और फाइनली मेकअप करके और वो ब्लैक ड्रेस पहन के फिर आ जाती हैं वो नीचे क्यू एन ए करने के लिए क्वेश्चन। तो वहाँ कहती हैं ध्यान भाई से कि चलो क्वेश्चन के जवाब देना, तुम तो बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग हो, मतलब तुमने इतना ज़्यादा सर चढ़ाया हुआ है उसको कि उस लड़की से ज़्यादा तुम इतना करते हो उस लड़के के लिए कि वो तो जनाब 2.0 तो बन ही गए हैं, अब उसमें कोई कमी नहीं रह गई है। बस हर टाइम कॉलर चढ़ाना, हर टाइम हाथों में बालों को घुमाना और ये सब एक्टिंग और ये सब रह गया। अब भाई करियर पर ध्यान दो, इन सब चीज़ों में कुछ नहीं पड़ा। पढ़ने लिखने के लिए तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें यहाँ पे छोड़ रखा है, ना कि ये सारी चीज़ें करने के लिए। आसान पैसा दिखाई दे रहा है ना घर में आता हुआ कि बहुत ही आसानी से जब पैसा कमाया जा सकता है तो उसके लिए मेहनत क्यों की जाए, क्यों पढ़ाई की जाए। और यही है मैडम है, ये पढ़ने नहीं देती है। और फ़नी भाई से कहती हैं मेरे ऊपर हाथ रख के कसम खाओ कि जो कुछ कहोगे सही कहोगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहोगे। क्यों भाई तुम इतनी पाक साफ, इतनी पाक साफ सुथरी चीज़ हो तुम, तुम तो नहाती नहीं हो कई कई दिन तक, तुम तो दो दिन का सफ़र कर कर आती हो तब नहीं नहाती हो, तो तुम इतनी पाक साफ समझ रखा अपने आप को कि तुम्हारे ऊपर जो भी कोई हाथ रख के कसम खाएगा तो वो सच बोलेगा या झूठ झूठ बोलेगा। फिर आ जाते हैं क्वेश्चन आंसर पर। तो क्वेश्चन पहला पढ़ते हैं हमारे फ़नी भाई, और वो कहते हैं कि पहला क्वेश्चन है जो मैं पढ़कर बताऊंगा कि बेटी खाला कब पैदा हुई। मतलब इतने बेकार से क्वेश्चन आप लोग ही, मतलब जो उन्होंने अनलिमिटेड लोगों ने जो क्वेश्चन पूछे हैं ना, हमें पता है वो क्वेश्चन का आंसर ना आप दोगी ना उन सवालों को आप अपने ब्लॉग में लोगी, क्योंकि इतने सारे लोगों ने इतने सारे जेन्युइन सवाल पूछे होंगे जिनका ना जवाब आप देना चाहोगी तो ना ही, जब जवाब ही नहीं देना चाहोगी तो क्वेश्चन क्यों लोगे। ये मतलब सेंसलेस क्वेश्चन था, जिसने भी पूछा था वो पता नहीं उन्होंने किस माइंडसेट से पूछा था, लेकिन आपने उसको व्लॉग में लेके एज ए कंटेंट यूज़ किया। बेकार का कंटेंट था कि बेटी खाला कब पैदा हुई, बेटी खाला कब पैदा हुई है, बेटी खाला कैसे बता सकती हैं। इवन आपकी मदर को भी याद नहीं है कि बेटी खाला कब पैदा हुई थी। बेकार का सवाल है, टाई टाई फिश हो गई यहाँ पर। अगला सवाल कि सबसे प्रीशियस गिफ्ट क्या दिया है फ़नी भाई ने, तो मैडम हमारी कहती हैं इज़्ज़त। वाओ, देखा था हमने पिछले से पिछले व्लॉग में कितनी इज्जत थी कि आपने जब स्टार्टिंग में ही दिखा दी थी कि फ़नी भाई कितनी इज्जत कर देते और आप कितनी इज्जत देती हो उनको। आप उनको बाहर आने नहीं देती हो, कहीं जाने नहीं देती हो, दोस्तों से मिलने नहीं देती हो, हर टाइम आपने बांध के रख रखा है, वो इतना ज़्यादा डरते हैं, तो ये इज्जत है। और वो इज्जत तो हमने देख ली थी ना जब कह रहे थे कि चलो प्लान कैंसिल एनिवर्सरी मनाने का, तो वो कैसे कहते चल चल हाँ चल जा।
Plan cancel. Plan cancel.
<laughs> ये इज्जत थी, ये तो हमने देख ली थी पिछले व्लॉग में आपको। हो सकता है उनको पता ही ना हो कि कैमरा बंद हो गया, हो सकता है उनको ये जानकारी ना हो कि ये भी रिकॉर्ड हो गया है और वो कैमरे के पीछे का सच हो जो दिख गया है बाई चांस। और रही बात इज्जत, इज्जत बेइज्जती देने वाला अल्लाह ताला होता है, कोई नहीं होता। आपने अपनी कितनी इज्जत बनाई है ये सबको पता है और सारे पूरे मोदाहा को छपा हुआ है। कह रही है ना कि मेरे इन लॉज के सामने इज्जत बनाई है इन्होंने और रिश्तेदारी में इज्जत कराई है इन्होंने। कौन से रिश्तेदार हैं जो अब आ गए हैं या कौन से रिश्तेदार आपने छोड़ दिए हैं इनके यहाँ आने के लायक?
अब कोई रिश्तेदार नहीं है। मुझे याद है वो आपका पहला व्लॉग शादी के बाद जो आपने पहला व्लॉग बनाया था, तो वो मुझे याद है जब आपने कहा था कि ये सारे के सारे सनी के भाई बहन हैं। आया गया था कि कितने भाई बहन हैं, तो सनी ने क्या कहा, बस मैं और मेरी एक बहन है और सबा है और मेरी अम्मी पापा हैं, और बाकी के जो वो ताऊ के चचा के बच्चे थे, खाला के बच्चे थे, वो भाई बहन वो सब कहाँ चले गए अब। और अब तो आप इतने अंदर के रिश्ते इतने ज़्यादा ख़राब हो गए हैं कि आपकी एक बहन थी जो आपके साथ घर शादी के लहंगे और ये सब चीज़ें रखवा रही थी और आपके साथ वो कई दिन वहाँ रही भी है, तो उसके साथ जो है इतनी बड़ी प्रॉब्लम हुई कि उनके हस्बैंड का ऑपरेशन हुआ, उनको खुद को जो है सी सेक्शन से उनको बेबी हुआ। आपने एक मुबारकबाद नहीं दिया, आपने किसी से दुआओं की दरख्वास्त नहीं की। आप तो आप छोटी से छोटी चीज़ के लिए भी दुआओं की दरख्वास्त कर देते हैं। इसको साबित करने के लिए कहते हैं कि अपने अपने होते हैं, तो आपने वही साबित करके दिखाया, जैसे कि आपकी अम्मी की तरफ के रिश्तेदार आपके अपने रिश्तेदार और ससुराल की तरफ के रिश्तेदार कोई रिश्तेदार नहीं। सो वही तो आप जो सीख रही हो वही आप अपना रही हो। आपने एक बार भी नहीं बताया कि जो आपके नंदोई हैं, जो आपकी ननद है, वैसे तो जो एक ननद है जो रियल में है, सगी बहन है, वो तो बाहर रहती हैं, लेकिन वो भी आपकी जो है उनके अंकल की बेटी उन्होंने प्रोड्यूस किया था, यानी कि उनके चचा की बेटी थी, तो जिनको अभी उनके हस्बैंड का ऑपरेशन हुआ है, जो कि वही मोदाहा में ही रहती हैं और वो भी व्लॉगिंग चैनल रन करती हैं, जिनके उसी से ही हमें भी ये सब जानकारी मिली कि उनके हस्बैंड का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी तो ऑपरेशन हुआ है। तो क्या उनके लिए इन्फॉर्मेशन देना या फिर बताना जब तो कुछ नहीं है। और अब उनको इतनी बड़ी खुशखबरी आई है, सी सेक्शन से उनको बेटा हुआ है, तो क्या इतनी सी मुबारकबाद आपको नहीं बनती है, एक स्टोरी नहीं बनती है, जबकि वो इंस्टाग्राम पर भी है और व्लॉगिंग चैनल भी वो रन करती हैं। एनीवे आपने सारे रिश्ते कट ऑफ कर दिए। जब इतनी पलटन दिखाई देती थी ना जब आप गए थे, अब वो पलटन में से कुछ कोई भी नहीं है, वहाँ पे सिर्फ एक लड़का दिखाई देता है जिसको आप एज ए ड्राइवर की तरह से यूज़ करते हो। अब पता नहीं वो रिश्तेदार है या वो रियल में ही ड्राइवर है। तो ये है इज्जत और ये है आपने क्या जोड़ा है वहाँ पे और क्या खोया है वहाँ पे या क्या गंवा दिया है, छीन छान के सबसे वहाँ से को ले आए हो आप यहाँ। तो वहाँ तो कुछ भी नहीं छोड़ा आपने, ना वहाँ पे किसी के लायक छोड़ा और ना ही किसी रिश्तेदारी के लायक छोड़ा। अगला सवाल, तो लोगों ने पूछा कि आप म्यूज़िक एल्बम करोगे? बिल्कुल करने चाहिए, आप तो बड़ी ऐसे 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 करके डांस करती हो और डांस तो आपको बड़ा अच्छे तरीके से आता है। आप अपनी शादी में डांस करते हुए नजर आए, आप जो है अपने बर्थडेज़ में डांस करते हुए नजर आते हो, आप जो है अपने भाई की शादी में खूब वो पूरी youtube पर वीडियोज़ वायरल हो रही हैं, तो ऐसा तो नहीं है कि डांस भी आता है और एक्टिंग तो आप माशाल्लाह बहुत ही अच्छी कर लेती हैं, तो क्यों नहीं म्यूज़िक video बनाती है? बनाइए ना म्यूज़िक video बनाइए, मना क्यों कर रहे हैं इस चीज़ के लिए? आप तो परफेक्शन में हो ना, आपको तो पूरी अच्छी तरह से एक्टिंग आती है, एक्टिंग करियर में जाना भी चाहती थी, आपने तो एक्टिंग क्लासेस भी ज्वाइन की थी ना। अगला सवाल कि शादी के लिए अपने मम्मी पापा को कैसे मनाएं, बस यही सुनना बाकी रह गया था। अच्छा इन्फ्लुएंस कर रही हैं आप नए बच्चों को, अच्छी चीज़ें सिखा रही हैं कि लव मैरिज को ऐसे प्रमोट कर रही हैं जैसे वो बहुत ही जेन्युइन चीज़ है। अब सभी बच्चे यही करेंगे तो जो है उनके माँ बाप उनको माने ना माने तो फिर उनको अपने तरीके से धमकी दे के मनवाएं या फिर कैसे भी करके मनवाएं, वो सारा का सारा चिट्ठा आपका छपा हुआ है। इतने वीडियोस बन गए हैं उन सारी चीज़ों पर कि आपने कैसे करके राज़ी किया, वो खुलकर बताइए ना, आपने किस तरह से राज़ी किया था अपने पेरेंट्स को और अपने इन लॉज को, तो वो वही सारी चीज़ें असलियत बताइए ना। ये क्यों बता रहे हैं कि सब्र सब्र तो आपको करना ही था, क्योंकि सब्र आपने इसलिए नहीं किया क्योंकि पहले तो आपने छुपा के रखा था, जो कि आपके भाई बता रहे थे कि छः साल तक इनका चलता रहा हमारी नाक के नीचे। एग्जैक्टली यही वर्ड बोला, छः साल तक इनका हमारे नाक के नीचे चलता रहा, लेकिन हमें इन दोनों ने पता नहीं चलने दिया। वाह, पता इनकी अम्मी को शुरू से था सारी चीज़ें। जब घर में घंटों घंटों बातें होती थी मोबाइल पर तो क्या पता नहीं चलेगा? जब ये लोग घूमने जा रहे थे वहाँ पे डेला जाते थे और वहाँ कई कई दिन के लिए टूर करके जाते थे, तो वो बता रही थी यहाँ हम घंटों घंटों बातें करते थे, तो क्या पता नहीं होगा? पता तो रिजा को भी था, पता तो रेहान को भी था कि आपसे बातें करते हैं। तो ये झूठ बोलना बंद करें, कब तक झूठ बोलेंगे? हर चीज़ आपको ना बस झूठ झूठ झूठ, फेक फेक फेक। और मैडम हमारी पिछले व्लॉग में दिखाती हैं कि कैमरे में दिखा के ये देखो ये सनी का आईफोन पूरा टूट के चकनाचूर हो गया है। मैडम अभी आपने शादी के कुछ दिन बाद ही आपने एक नया फ़ोन दिलाया था जो एक चालीस से एक पचास के बीच में आता है। क्या वो फ़ोन नहीं था जिसको आप अपने इसमें क्यू एन ए में लेकर गोद में बैठी हुई थी? एक फ़ोन आपका पर्सनल है और एक फ़ोन से आप जो है शूट करती हैं। इतने आईफोन्स का क्या करोगे? लोगों के पास बीस हज़ार रुपये तक के फ़ोन नहीं होते और लोगों को और नए बच्चों को आप क्या दिखाने की कोशिश करें? अनलिमिटेड पैसा। मैडम आप सक्सेस हो गई हैं क्योंकि आप अपनी भैया भाभी की वजह से सक्सेस हो गई हैं, स्पेशली अपनी भाभी की वजह से, वरना कौन जानता था आपको कि आप कौन हैं। आज भी जब आर्टिकल्स आते हैं ना, उसमें यही आता है dipikakakkaribrahim की ननद, shoiabibrahim की बहन। आपकी अपनी पर्सनैलिटी तो वो इंडिविजुअल पर्सनैलिटी तो आज भी आर्टिकल्स में नहीं आता है। आपको जो प्रोनाउंस किया जाता है ना, वो shoiabibrahim की बहन और dipika kakkar की ननद के नाम से ही आपको जो आर्टिकल छपते हैं वो इस तरह से छपते हैं। तो आप तो उनकी वजह से फेमस हो गई, आप बढ़ते चले गए। मेहनत डेफिनेटली मेहनत भी है, मेहनत तो आपने बाद में की है, लेकिन नाम से तो उनका शुरू हुआ ना। क्यू एन ए शुरू कर दिया, क्वेश्चन आंसर शुरू किए, इंटरव्यू शुरू करे। भाई जब आप उनको जो फेम जो है, जिनके नाम का फेम है, उनको आप जब दिखा रहे हो वहाँ पर बिठा के, उनकी लव स्टोरी पूछ रहे हो, उनसे क्वेश्चन आंसर पूछ रहे हो, तो वो व्लॉग नहीं चलेंगे तो क्या चलेगा? लोग तो सेलिब्रिटी को देख रहे थे, ना कि आपको देख रहे थे, और यही रीज़न था आपका ग्रो करने का। अगला सवाल कि अगर व्लॉगर नहीं बनती तो क्या बनती? मैडम आप कुछ नहीं बनती, क्योंकि आप में कुछ बनने की क्षमता है ही नहीं। और ये कह रही है कि मैं टीचर बनती क्योंकि मुझे बोलने का शौक है, आप टीचर भी नहीं बनती क्योंकि आप ऐसे टीचर नहीं बनती, क्योंकि हमें किसी भी एंगल से आप लगता ही नहीं है कि आप इतनी ज़्यादा पढ़े लिखे, क्योंकि आप ऐसे बच्चों जैसी बातें करती हो ना, बिल्कुल इनोसेंट वाली बातें करती हो, जैसे आपको कुछ पता ही नहीं है। मतलब आपकी थर्टी प्लस एज हो गई है, आपने पढ़ाई की है, कॉलेज ख़त्म किया है, किया भी है कि नहीं किया, लेकिन आप बताती हैं कि आपने पढ़ाई किया, कॉलेज किया और उसके बाद आपने कुछ काम भी किया, जॉब भी किया, और उसके बावजूद भी आप ये बेबी वॉइस निकाल कर जिस तरह की बातें करती हैं ना, इससे किसी एंगल से भी नहीं लगता कि आप जो है एक मैच्योर हैं और पढ़ी लिखी हैं। तो टीचर तो बिल्कुल नहीं बन सकते थे, और पचका तो आपकी फैमिली ने खुद ही आपका कर दिया। अगला सवाल कि बिग बॉस में आप जाएंगी, बिग बॉस में आपकी फैमिली बहुत अच्छी तरीके से जानती है आप कितना टॉलरेट कर सकते हैं, क्योंकि आप एक शॉर्ट टेम्पर्ड हैं। आपको जो है ना, आप टेम्पर्ड बहुत जल्दी लूज़ कर देती हैं, रोने बैठ जाती हैं या फिर जो है गुस्सा करने बैठ जाती हैं, लड़ाई झगड़ा करती हैं, और ऐसे लोग जो है ना सर्वाइव नहीं कर पाते जो दिल से मजबूत होते हैं ना, जैसे आपकी भाभी हर तरह से मजबूत है, एक्सप्रेशन छुपाने में मजबूत है, झूठ छुपाने में मजबूत है, ऐसे लोग ही सक्सेस हो पाते हैं और जो कि उन्होंने वो सक्सेस हासिल की भी है। अगला सवाल, इतना क्यों घूमती हो? तो मैडम ने कैसे जवाब दिया आपने सुना?
मैडम ने जवाब दिया, इतना हमारे पास है तो हम घूम सकते हैं। और रही बात घूमना, ये लाइफ आपने खुद चूज़ करी है। आपने जब अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर ही लिया था तो क्या आपको शादी से पहले नहीं पता था, छः साल जब रिश्ता रहा आपका, सात साल रिश्ता रहा, कि वो गाँव का लड़का है, इकलौता लड़का है, उसके पेरेंट्स हैं, उनकी एज भी है, तो पहले ही डिसाइड कर लिया था या पहले मकान लिया था जब वहाँ पर मुंबई में मकान ले लिया था, पहले ही डिसाइड कर लिया था? यही रीज़न था कि जो इन लॉज है वो मान नहीं रहे थे, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ये बात पता थी कि हमारा बेटा भी हाथ से चला जाएगा, एक इकलौता बेटा है वो भी चला जाएगा, और वही उनका डर साबित हुआ। यही रीज़न है कि आप जो है ना उनको राज़ी करने के लिए या छोटी मोटी खुशियाँ देने के लिए जल्दी जल्दी यहाँ से भागते हो, उधर जाते हो, भाग के इधर आते हो, बिजनेस सेटअप करते हो। बिजनेस सेटअप तो आपको वहाँ पर भी कर सकते थे, वहाँ से भी आप किसी को हायर कर कर वहाँ से भी रख सकते थे, लेकिन नहीं, आपको तो सेटल ही यहाँ होना था, क्योंकि आप जैसे इंसान गाँव में कैसे टिक जाएंगे। बहुत ज़्यादा हुआ दस दिन से ज़्यादा आप टिक ही नहीं पाती, और आपको दस दिन में ये लगता है अब भागो यहाँ से। और बस यही रीज़न था कि ये कहते रहते हैं कि अल्लाह ताला ने इतना हमें दिया है, सऊदी से तो ये नहीं आ सकता। डेफिनेटली सऊदी से नहीं आ सकते थे, क्योंकि इतनी जल्दी कोई नहीं आ सकता इतनी दूर से। पर ये लाइफ आपने खुद चूज़ की है। आपने कभी पूछने की कोशिश की है दिल से कि क्या वो खुश हैं? वो खुश नहीं है। ऐसे कोई माँ बाप खुश नहीं होता। पैसों से या किसी भी चीज़ से आप उनका किसी भी तरह से मन इतना नहीं भर सकते जितना आप एक औलाद से भर सकते हो। औलाद पास में होती है तो कुछ भी ना होना तब भी माँ बाप खुश रह सकते हैं। अगला सवाल जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल था और जिसने भी पूछा था, ये क्लैप उसके लिए कि आप इतने कपड़े बनाते हो, उन कपड़ों का करते क्या हो, इतने कपड़े आप क्यों बनाते हो? तो उसका जवाब उन्होंने ये दिया है कि हम जितने कपड़े बनाते हैं हम लोगों को दे देते हैं, चाहे एक बार का पहना हुआ हो, चाहे बिना पहना हुआ हो, चाहे दो बार का पहना हो। अगर किसी को लगता है कि अच्छे हैं, बहुत ही बकवास जवाब दिया है आपने। आप रिपीट करते ही नहीं हैं, आप वन टाइम के लिए आपने डिस्पोजेबल की तरह से कपड़ों को यूज़ करते हैं कि एक बार पहन लिया, use and throw, use and throw, किसी को भी दे दो। हर चीज़ का आपको पता है ना, हर चीज़ का हिसाब देना पड़ता है। लोग चार जोड़ी कपड़े में, पांच जोड़ी कपड़े में साल भर निकाल देते हैं और फिर ये सोचते हैं ईद का टाइम आता है तब चलो एक कपड़ा, एक जोड़ी कपड़ा, दो जोड़ी कपड़े बना लेते हैं। लेकिन आप तो हर महीने कई कई जोड़ी कपड़े बनाते हैं और फिर ये कह रहे हैं कि हम दिखाते हैं नहीं हैं हम उनको कि किसको दे रहे हैं किसको नहीं दे रहे हैं। मैडम दिखाने वाली बात तो यह है कि आपने पता नहीं कितनी बार दिखा कर भी दिए हैं, तो ये तो झूठ ना ही बोलो। और रही बात उनकी अलमारियाँ, आपने देखी थी ना पिछले व्लॉग में मैडम की जो अलमारी थी, सुबह सुबह का टाइम था और अलमारियाँ लगा रहे थे जहाँ पे वो फनी भाई नाश्ता लेकर आ रहे थे, कितना ढेरों कपड़ा गिरा पड़ा था। वो कपड़ा वही है, कुछ बेड में ठूस रखा है, सारे तो बेड इन्होंने भर रखे हैं, सारी अलमारियाँ इन्होंने भर रखी हैं, नीचे अम्मी के यहाँ पे भी उन्होंने सामान भर रखा है। इतना कपड़ा इकट्ठा कर लिया इन्होंने, फ्री का भी और ख़ुद का भी, कि दुनिया भर का कपड़ा है। और फिर ये कहते हैं कि मैं कपड़े दे देती हूँ, रिपीट तो ये करती नहीं है कपड़े, एक आध सूट को छोड़कर आप देखोगे नहीं कि ये कपड़े रिपीट करती हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल जो हम लास्ट का लेंगे, वैसे तो और भी बहुत सारे सवाल थे, तो सवाल पूछा गया है कि शादी से पहले की ज़िंदगी अच्छी है, शादी के बाद की ज़िंदगी अच्छी है। देखिए जुम्मा जुम्मा आठ दिन, अभी आपकी शादी को हुए ही कितने दिन हैं, सिर्फ दस महीने। दस महीने में भी आप अपने हिसाब से चला रही हैं, डे वन से वो आपके साथ ही हैं, फिर ये चाहे यहाँ हो, एक दिन भी ऐसा नहीं हुआ है कि आपसे वो पूरा एक दिन अलग रहा हो। तो जब सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर पूरे चौबीस घंटे जब वो आपके साथ ही रहते हैं, आपकी मन मर्जी का करते हैं, तो ऑब्जेक्शन उठने की तो बात ही नहीं उठती। और जब ऑब्जेक्शन नहीं उठेगा तो मैडम को नाराज़गी भी नहीं होगी, नाराज़गी नहीं होगी तो लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। तो जब एक लड़की की मर्ज़ी है, जो एक लड़की ये चाहती है, आप जैसी लड़की ये चाहती है कि मेरी शादी हो जाए और फिर भी मैं अपने पति को अपने पास रखूँ, अपनी फैमिली के पास रखूँ, अपनी मन मर्जी से रहूँ, मन मर्जी से खाऊं पीऊँ, मन मर्जी से सोऊं, मन मर्जी से जहाँ आऊँ जहाँ जाऊँ। वो डायलॉग है ना, मैं घूमूं फिरूँ नाचूं गाऊँ कुछ भी करूँ, यहाँ जाऊँ वहाँ जाऊँ, आपको क्या। तो ये एग्जैक्टली इन पर बिल्कुल सूट बैठता है। तो ये यही कह रही हैं कि मैं कुछ भी करूँ, तो जब कुछ भी कर रही हैं तो फिर उसमें कुछ बात ही नहीं है। आप अगर ये कहना चाह रहे हैं ना कि शादीशुदा ज़िंदगी, मैडम अगर शादीशुदा ज़िंदगी के आफ्टर बिफोर के इफ़ेक्ट अगर आपको देखने हैं ना तो ससुराल में रहो महीनों, ससुराल वालों की रिस्पेक्ट करो, ससुराल में इस तरह से रहो जैसे हर एक लड़की शादी के बाद अपने ससुराल जाती है और वहाँ पर ससुराल का वैसे ही सब करना होता है जैसे एक दुल्हन को बहू को करना चाहिए। तो आपके मियाँ कमाने के लिए जाएं, दिन भर के लिए निकले, आप लंच पैक कर कर दो, फिर वो शाम को आए, फिर आप जो है दिन में इन लॉज के लिए खाना बनाओ, घर के काम देखो, उनकी हेल्प करो, फिर दिन में उनको टाइम दो, फिर शाम को जब मियाँ आ जाए तो उनके लिए खाना बनाओ। ये सारी चीज़ें कर कर देखो, संतुष्टि मिलेगी और असली ज़िंदगी का पता चलेगा। अभी तो आप बादशाही ज़िंदगी जी रहे हैं, उसमें क्या ही आप जवाब दे दोगे, तो आप तो यही कहोगे ना खुश तो भाई इस ज़िंदगी में तो आप खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, इसमें क्या ये है। तो आपने ज़िंदगी मेरे हिसाब से तो जी ही नहीं है, क्योंकि इसको मैं ज़िंदगी जीना नहीं कहूँगी। और फाइनली क्वेश्चन आंसर के बाद फिर ऐसा हो जाए कि व्लॉग हो और खाना पीना और शॉपिंग और गाड़ी में घूमना ना हो, तो भाई फिर तो व्लॉग पूरा ही नहीं होगा। तो व्लॉग को पूरा करने के लिए चलो अब गाड़ी में चल देते हैं खाना खाने के लिए बाहर। दिखाया नहीं, लेकिन दिखाया ये कि गाड़ी में जाते हैं खाना खाने के लिए और कट्टू अगले दिन दिखा देते हैं। और अगले दिन होती है कुरान खानी, तो कुरान खानी वाले दिन जो है वो ऊपर जाती हैं मैडम। अब क्योंकि वो उठी बारह बजे हैं तो बस फटाफट नहाई धोई और कपड़े चेंज किए और कुरान खानी में शामिल हो गई। तो मैडम को चाय भी पीने का एक मौका भी नहीं मिला। तो चाय कहाँ पी जाकर, निकू भैया है पता उनको चाय बना के दी और मैडम का दिन जो है फिर वहाँ से स्टार्ट होता है चाय से। इतने वो वहाँ पे चाय की चुस्कियाँ लेती है और कलाम पाक वो सब होता रहता है, कुरान खानी होती है। और उसके बाद कट्टू अगले सिर में दिखाता है कि कुछ एक दो जो क्वेश्चन भाभी के लिए आए थे, जैसे कि कोई रूहान का निक नेम है तो वो कहती है कि नहीं निक नेम तो ऐसा कुछ नहीं है पर मैं जानू बुलाती हूँ, तो उससे शोएब चिढ़ जाते हैं। सो ये इनका लास्ट क्वेश्चन था। तो ये था मेरा जो है इनके व्लॉग पर रिव्यू। तो आपका क्या कहना है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो क्या ये जो ज़िंदगी जी रही हैं, जो, जो इन्होंने सवाल लिए थे, क्या वो सवाल जेन्युइन लगे आपको, या फिर क्योंकि कुछ सवाल इन्होंने दिखाया और कुछ सवाल इन्होंने अपने मन से उसमें टाइटल डालकर ही बता दिए। लोग तो बहुत सारे सवाल पूछते हैं आपसे, लेकिन मुझे एक भी सवाल वो समझ में नहीं आया जिसका जवाब आपको देना थोड़ा सा मुश्किल हो और आपने वो सवाल लिया हो, क्योंकि ये क्वेश्चन आंसर भी आप सब आपका बेकार का था, क्योंकि ये भी आपने अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लिया है। आपकी क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, सही या गलत जैसे भी है कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए इसी के साथ मैं video को एंड करती हूँ। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को subscribe कीजिएगा। और मिलती हूँ एक और video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।